आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में UP board class tenth high school यानी कक्षा दस के गणित का जो पेपर आपका हुआ है उसी का सॉल्व प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो जो विद्यार्थी इस चैनल पर नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। यह आपका Class 10th विषय गणित का Solved paper है, जो कि आपका बोर्ड के 2024 में वे विद्यार्थी जो बैठे थे वो दिए हैं। तो आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। तो आपका जो पहला इसमें प्रश्न है, खंड आ में हम लोग जानते हैं कि बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं। तो पहले प्रश्न में परिमेय संख्या है, तो आपका सही उत्तर इसमें होगा परिमेय संख्या का पहले का सी। दूसरा आपका प्रश्न है, किसी द्विघात समीकरण y बराबर a x square plus b x plus c बराबर ए जीरो के ग्राफ का आकार होगा, तो दूसरे प्रश्न का सही उत्तर होगा परवलयाकार। तीसरा आपका जो प्रश्न है, समीकरण निकाय जो आपका दिया गया है इसमें पूछा y का मान, तो y का मान आपका जो सही प्रश्न का उत्तर है वह आपका होगा तीसरे का बी। चौथा जो आपका प्रश्न है, चौथे प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा, यह जो समीकरण दिया गया है कोई वास्तविक मूल नहीं है, तो चौथे का सही उत्तर होगा डी। पांचवें का आपका सही उत्तर होगा सी। उसके बाद आपका जो छठवां प्रश्न है, छठवें प्रश्न का सही आपका उत्तर होगा डी। उसके बाद आपका आता है सातवां प्रश्न, तो सातवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा सी। और आठवें प्रश्न का सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद आपका आता है नौवां प्रश्न, तो नौवें प्रश्न का जो उत्तर है वह ऑप्शन नंबर आपका बी ही सही होगा। उसके बाद आपका आता है दसवां प्रश्न, तो दसवें प्रश्न में आप लोग देख लीजिए अंत में ए का मान पूछा है, तो इसका सही उत्तर होगा तेईस। उसके बाद ग्यारहवां जो आपका प्रश्न है इसमें थीटा का मान क्या होगा, तो ग्यारहवें का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। बारहवें का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद आपका आ जाता है तेरहवां प्रश्न, तो तेरहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। चौदहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर जो इसमें दिया है, चौबीसवां प्रश्न जो आपका दिया है, चौबीसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। पंद्रहवें प्रश्न का सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद आपका आ जाता है सोलहवां, तो सोलहवें का जो सही उत्तर है वह ऑप्शन नंबर आपका डी है। सत्रहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। अट्ठारहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी।
उन्नीसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी और बीसवें प्रश्न का सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी। तो यह आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के सभी उत्तर हैं और इसके बाद भी जितने प्रश्न आपके हैं वह सभी आपको अच्छे से पढ़ाया गया था और आप सभी लोग इसकी तैयारी भी अच्छे से किए होंगे। तो वे विद्यार्थी जो अभी तक अपने विकल्प को नहीं मिलाए हैं वह मिला लें और देख लें कितना प्रश्न आपका सही आता है और कितना पासिंग मार्क बनता है। तो आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।